स्कूल्स में जो भी एक्टिविटी होती है मोस्टली सब टीचिंग लर्निंग से रिलेटेड एक्टिविटी होती है। क्लास में बच्चे पढ़ते हैं, ग्राउंड में खेलते हैं, टीचर बच्चों को पढ़ाते हैं और बाकी नॉन टीचिंग स्टाफ अपना अपना काम करता है। तो क्लास में टीचर बच्चों को ठीक से पढ़ा रहे हैं कि नहीं, बाकी जो स्टाफ है अपना काम ठीक से कर रहे हैं कि नहीं, तो इसके लिए क्या करना होता है? इसके लिए जो स्कूल के जो हेड हैं, जो प्रिंसिपल हैं, जो वाइस प्रिंसिपल हैं, वो क्या करते हैं, डेली ऑब्जर्वेशन करते हैं। क्लासरूम में जाके देखते हैं कि टीचर बच्चों को ठीक से पढ़ा रहा है कि नहीं, ग्राउंड में भी देखते हैं कि बच्चे इधर उधर तो भाग नहीं रहे, डिसिप्लिन ठीक से मेंटेन हो रहा है कि नहीं, नॉन टीचिंग स्टाफ के लोग अपना काम ठीक से कर रहे हैं कि नहीं। तो इसे ही हम क्या कहते हैं, इसे ही हम कहते हैं सुपरविजन या पर्यवेक्षण, जो किस लिए किया जाता है, ताकि स्कूल में जो टीचिंग लर्निंग से रिलेटेड एक्टिविटी है वो सही तरीके से वो सब अपना काम ठीक से करें। तो आज की इस वीडियो में हम सुपरविजन की बात करेंगे, इसके Concept की बात करेंगे, Need की बात करेंगे, फंक्शन की बात करेंगे, Scope and Principles की बात करेंगे। तो वीडियो को आखिरी तक देखिए, वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए। तो हम वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं Concept ऑफ सुपरविजन के बारे में। तो अभी तक आपको Concept समझ में आ गया होगा कि सुपरविजन क्या होता है और एक करता कौन है, स्कूल के जो हेड होते हैं वही इसको करते हैं। तो किसी भी विद्यालय में सुपरविजन या पर्यवेक्षण का तात्पर्य शिक्षकों और अन्य स्टाफ सदस्यों के काम की देखरेख और मार्गदर्शन करने की प्रक्रिया है कि उनके काम की देखरेख करना है, अगर कहीं कहीं इंप्रूवमेंट की जरूरत होती है तो उनका मार्गदर्शन करना, उनको गाइड करना, ताकि यह सुनिश्चित किया जा सके कि शैक्षिक लक्ष्यों को प्रभावी ढंग से पूरा किया जा सके। It involves providing support, feedback and professional development to enhance teaching learning outcome. तो ये किस लिए किया जाता है? ताकि स्कूल में जो एक्टिविटी है, टीचिंग लर्निंग से रिलेटेड जो एक्टिविटी है और बढ़िया हो सके और अच्छी हो सके, इसलिए तो सुपरविजन किया जाता है ताकि सब अपना काम ठीक तरीके से कर सकें। अगर कहीं पर कुछ इम्प्रूवमेंट है, ज़रूरत है, तो उनको उस हिसाब से गाइड किया जा सके। अब हम बात करते हैं Need ऑफ सुपरविजन की। सुपरविजन की Need क्यों है? यह मार्गदर्शन, फीडबैक और सुधार के अवसर प्रदान करके शिक्षकों के निरंतर व्यावसायिक विकास में मदद करता है। It helps in continuous professional development of teachers, क्योंकि सुपरविजन होता है तो टीचर पढ़ा रहे हैं, अपना काम कर रहे हैं, तो टीचर्स को पता चलता है कि कहाँ पे लैक हो गया है, कहाँ पे कमी है, उनको कहाँ पे सुधार करना है। तो इसलिए टीचर्स के जो कॉन्टिन्यूस प्रोफेशनल डेवलपमेंट उसके लिए हेल्पफुल है। It ensure that teaching practice align with educational standard and goals, contributing to the overall quality of education. के सुनिश्चित करता है कि जो शिक्षण पद्धतियां हैं शैक्षिक मानकों और लक्ष्यों के अनुरूप हो, जिससे शिक्षा की समग्र गुण गुणवत्ता में सुधार हो और योगदान हो।
It can positively impact student achievement by improving instructional method and strategies किया शिक्षण विधियों और रणनीतियों में सुधार करके विद्यार्थियों की उपलब्धि पर सकारात्मक प्रभाव डाल सकता है। कि मान लो टीचर बच्चों को पढ़ा रहा है, ठीक है, लेकिन प्रिंसिपल ऑब्जर्वेशन के लिए गए, बाकी जो कोऑर्डिनेटर है ऑब्जर्वेशन के लिए गए, उन्होंने ये देखा कि जिन तरीकों से टीचर बच्चों को पढ़ा रहा है बच्चा ठीक से समझ नहीं आ रहा या इंटरेस्ट नहीं ले रहा, तो जब बाद में प्रिंसिपल और कोऑर्डिनेटर हैं वो टीचर को फीडबैक दे सकते हैं कि आप अपने मेथड्स को चेंज कर सकते हैं, आप इन इन तरीकों से पढ़ा सकते हैं। तो इससे क्या होगा, इससे जो टीचिंग लर्निंग है और बेहतर होगा और इफेक्टिव होगा। तो it can positively impact student achievement कि ये स्टूडेंट की अचीवमेंट पर, उनकी उपलब्धि पर एक सकारात्मक प्रभाव डालता है अगर उनको अच्छे तरीके से पढ़ाया जाए तो। It foster a positive working environment, boosting teacher morale and job satisfaction. तो देखो इससे क्या होता है कि हम किसी भी ऑर्गेनाइजेशन में काम कर रहे हैं तो हम चाहते हैं कि हम अपना काम बेहतर तरीके से करें और सुपरविजन के थ्रू हमें लगातार गाइड मिल गाइडेंस मिलती रहती है कि हम अपने काम में और क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, ठीक है। तो अगर सुपरविजन पॉजिटिव होता है तो इससे क्या होता है कि एक सकारात्मक काम का माहौल बनता है, सब मिलकर काम करते हैं और टीचर्स का भी अपना कह सकते हैं कि उनका जो मनोबल है, मोराल है, वो बढ़ता है और उनको अपनी जॉब से हम संतुष्ट रहते हैं, कोई किसी तरह का कोई स्ट्रेस नहीं होता। It ensure that teacher adhere to school policies, procedure and curriculum guidelines किया सुनिश्चित करता है कि शिक्षक विद्यालयों की नीतियों, प्रतिक्रियाओं और प्रक्रियाओं और पाठ्यक्रम निर्देशों का सही से पालन करें। इसलिए तो इस तरह के ऑब्जर्वेशन सुपरविजन किया जाता है। अगर इसके हम फंक्शन की बात करें तो डेली क्लासरूम ऑब्जर्वेशन, दैनिक कक्षा अवलोकन होता है, जो सुपरवाइजर सुपरवाइजर कोऑर्डिनेटर भी हो सकते हैं, प्रिंसिपल भी हो सकते हैं, वाइस प्रिंसिपल भी हो सकते हैं, तो उनके द्वारा क्या किया जाता है, डेली क्लासरूम ऑब्जर्वेशन किया जाता है। डेली ग्राउंड जो स्टाफ है तो पूरे ओवरऑल स्कूल का ऑब्जर्वेशन किया जाता है देखने के लिए ताकि सब अपना काम ठीक से कर रहे हैं कि नहीं। शिक्षकों की शक्तियों, सुधार के क्षेत्रों की पहचान करना और उसके अनुसार टीचर को सहायता देना। तो ऑब्जर्वेशन का ये भी फायदा है कि टीचर्स को पता चलता है कि आ, उनकी क्या स्ट्रेंथ है, वो कि- आ, अपना काम को और किस तरह से बेहतर कर सकते हैं, अपने टीचिंग मेथड में कहाँ पे उनको इम्प्रूव इम्प्रूवमेंट की जरूरत है। Align teaching practices with the educational goals and objective of the school की शिक्षण प्रथाओं को विद्यालय के शैक्षिक लक्ष्यों और उद्देश्यों के साथ संरेखित करना, मिलान करना। Work toward towards continuous improvement in teaching and learning outcome की शिक्षण अधिगम के परिणामों में निरंतर सुधार की दिशा में काम करना। तो ये पर, क्या है कि पर्यवेक्षण या हम सुपरविजन की बात करें तो इनके कार्य हैं। इसके अलावा सुनिश्चित करना कि विद्यालय पाठ्यक्रम प्रासंगिक, अद्यतन और शैक्षिक मानकों के अनुरूप है, कि ensuring that school curriculum is relevant, up to date हो and in line with education standard, जो एजुकेशन स्टैंडर्ड है उसके अनु, अनुसार हो। Ensuring effective allocation of resource including material, technology and support service की जो रिसोर्सेज है, ठीक है, उसका इफेक्टिव एलोकेशन हो कि चाहे हम ह्यूमन रिसोर्स की बात करें, हम कैपिटल रिसोर्स की बात करें, फिजिकल रिसोर्स की बात करें, तो रिसोर्सेज का सही तरीके से यूटिलाइजेशन हो ताकि उसका जो एक रिजल्ट है वो भी अच्छा मिले। Effectively managing budget and collaborating with administrator to allocate resource where needed, कि बजट को प्रभावी ढंग से प्रबंधित करना, मतलब जो भी स्कूल में बजट आता है, ठीक है, उसको प्रबंधित करना, मैनेज करना और जहाँ पे स्कूल में ज़रूरत है उस जगह पे उसको खर्च करना। To monitor and maintain high academic standard within the school, की विद्यालय के भीतर उच्च शैक्षिक मानकों की निगरानी करना और उन्हें बनाए रखना, इसलिए सुपरविजन किया जाता है क्योंकि स्कूल की फंक्शनिंग अच्छी हो, क्लासरूम में पढ़ाई अच्छी हो, सब अपना काम बढ़िया से करें, अच्छे से करें, इसलिए सुपरविजन किया जाता है। फिर अगर हम इसके स्कोप की बात करते हैं तो देखिए इसके दो क्षेत्र होते हैं सुपरविजन के, दो कौन कौन से, इंस्ट्रक्शनल सुपरविजन जो क्लासरूम में जो टीचिंग लर्निंग को बेहतर बनाने के लिए किया जाता है, जैसे प्रिंसिपल हैं, सुपरवाइजर है, क्लास में जाके आ, देखते हैं कि किस तरह से टीचिंग लर्निंग चल रही है। तो यहाँ पर जो बात की जाती है focuses on improving teaching methods and strategies, की मेथड या स्ट्रेटजीज पढ़ने पढ़ाने के तरीके। फिर दूसरा है एडमिनिस्ट्रेटिव सुपरविजन जो नॉन टीचिंग वर्क है, involve overseeing administrative aspect such as resource allocation and policy adherence. तो इसके दो स्कोप हैं, दो क्षेत्र हैं, इंस्ट्रक्शनल सुपरविजन जो टीचिंग लर्निंग से रिलेटेड है और एडमिनिस्ट्रेटिव सुपरविजन जो टीचिंग लर्निंग को के अलावा और जो स्कूल के जो वर्क होता है, काम होता है, उससे रिलेटेड है। और अगर हम इसके प्रिंसिपल की बात करें, प्रिंसिपल ऑफ सुपरविजन, तो देखिए सुपरविजन कैसा होना चाहिए, कोलेबरेटिव होना चाहिए, सहयोगपूर्ण होना चाहिए कि जब सुपरवाइज टीचर को टीचर या बाकी सुपरविजन करे सबका, क्लास में जाके टीचर्स को देखे या अदर जो मेंबर्स हैं उनको उनको सुपरवाइज करे, तो उसका काम क्या है, ठीक है, सहयोगपूर्ण होना चाहिए, कोलेबरेटिव होना चाहिए, क्रिटिसाइज नहीं करना चाहिए, ठीक है। अगर मान लो कहीं इम्प्रूवमेंट है तो आप आराम से आप बता सकते हो कि एक गाइड फॉर्म में, ठीक है, कि हम आप इस तरह से करोगे तो और बेहतर तरीके से कर सकते हो। तो अगर हम बात करें सुपरविजन होना चाहिए और कोलेबरेटिव होना चाहिए, सहयोगपूर्ण होना चाहिए, जहाँ पे जब आप सामने वाले को समझाओ बताओ तो उसको लगे कि हाँ मुझे बताया जा रहा है, मेरी जो मिस्टेक है उसको कैसे सुधारे, तो उस बारे में बात हो रही है। ऐसा नहीं कि कोई अगर कहीं पे भी कमी है तो आप उसको क्रिटिसाइज़ करने लगे, तो ऐसा नहीं। तो इसका जो प्रिंसिपल क्या है, पहला कहता है कि कोलेबरेशन, कि सहयोगपूर्ण होना चाहिए। दूसरा है फेयरनेस होनी चाहिए, निष्पक्षता होनी चाहिए, किसी तरह का भेदभाव नहीं होना चाहिए।
थर्ड है कॉन्टिन्यूअस इंप्रूवमेंट, निरंतर सुधार। सुपरविजन क्यों किया जाता है? ताकि अ, जो वर्कर्स हैं उनके जो काम है, उनका जो वर्किंग स्टाइल है उसमें लगातार इम्प्रूवमेंट होता रहे, इसलिए डेली सुपरविजन किया जाता है। सपोर्टिव एनवायरनमेंट, तो अब क्या है कि एक अ, समर्थक पर्यावरण होना चाहिए, एक सपोर्टिव एनवायरनमेंट होना चाहिए जहाँ पे अ, जो हेड है बाकी जो एम्प्लॉई हैं सब एक दूसरे का सपोर्ट करें, सब एक दूसरे के साथ मिलकर आगे बढ़ें। और कम्युनिकेशन होना चाहिए। देखिए जब हम बात करते हैं ना, फीडबैक की बात करते हैं कि मान लो टीचर पढ़ा रहा है स्कूल में, क्लास में पढ़ा रहा है, बाकी और भी मेंबर्स हैं अपना अपना काम कर रहे हैं, ठीक है। अगर कहीं पे कुछ इम्प्रूवमेंट होता है, कहीं पे सुधार की जरूरत होती है, तो कैसे एक संचार होना चाहिए। अ, जो हेड हैं स्कूल के, बाकी जो वर्कर्स हैं, टीचर्स हैं, सबके बीच अच्छ- एक अच्छा कम्युनिकेशन होगा तभी अम, कमियाँ पता चलेंगी, उनको कैसे इम्प्रूव किया जा सकता है उसके बारे में पता चलेगा। तो ये इसके Principles हैं कि कोलेबरेटिव जो एनवायरनमेंट होना चाहिए, ठीक है, अ, सहयोगपूर्ण वातावरण होना चाहिए, फेयर जो सुपरविजन होना चाहिए बिल्कुल निष्पक्ष होना चाहिए, किसी तरह की बायसनेस या भेदभाव नहीं होना चाहिए। इससे अ, क्या होता है, निरंतर इम्प्रूवमेंट, कॉन्टिन्यूस इम्प्रूवमेंट की लगातार जो सुधार की गुंजाइश बनी रहती है। सपोर्टिव एनवायरनमेंट और कम्युनिकेशन, एक अच्छा संचार जरूरी है। तो ये थे इसके प्रिंसिपल। तो आज की इस वीडियो में हमने सुपरविजन की बात की कि सुपरविजन क्या होता है, Concept क्या है, इसके फंक्शन क्या है, Need क्या है, प्रिंसिपल क्या है। तो आपको वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।